हेलो दोस्तों, आज की ब्रेकिंग न्यूज़, बड़ी खबरें, मुख्य समाचार और ताज़ा तरीन हेडलाइंस के साथ मैं गोपाल मिश्रा हाजिर हूँ लेकर Aaj Ka Akhbar. सुन लिया, समझो, पढ़ लिया। दोस्तों, आज तारीख है 5 अक्टूबर और आज है दशहरा महापर्व। आप सभी को दशहरा की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज की latest news अपडेट्स में हम जानेंगे जम्मू कश्मीर के डीजी जेल हेमंत लोहिया की हुई हत्या, वैश्विक कंपनियों का भारत में निवेश होगा आसान, 16 मंत्रालय आए एक ही प्लेटफॉर्म पर, अफ्रीकी टीम ने उनचास रन से जीता आखिरी टी ट्वेंटी मुकाबला, आदि पुरुष के ट्रेलर पर हिंदू महासभा ने किया विरोध और ऐसी तमाम बड़ी खबरों पर डालेंगे नजर। तो चलिए फटाफट शुरुआत करते हैं आज के रोचक तथ्य के साथ। विशेषज्ञों के अनुसार जिस तरह लोगों को शराब और सिगरेट की लत लगती है, उसी तरह उन्हें वर्चुअल वर्ल्ड में भी रहने की आदत हो जाती है। वो चाह कर भी इससे बाहर नहीं निकल पाते। ऐसे में तकनीक के मायाजाल से खुद को दूर रखने के लिए कुछ समय के लिए डिजिटल छुट्टी पर जाने को ही डिजिटल डिटॉक्स कहते हैं। और अब हाल ही में इंग्लैंड की यूनिवर्सिटी ऑफ बाथ के रिसर्चर्स ने एक शोध में बताया है कि सोशल मीडिया से मात्र एक हफ्ते का ब्रेक आपके मेंटल हेल्थ में काफ़ी सुधार ला सकता है। यानी अगर आप डिप्रेशन और एंजाइटी के लक्षणों से जूझ रहे हैं तो सिर्फ एक सप्ताह में ही इन्हें काफ़ी कम किया जा सकता है। अब सुनते हैं देश दुनिया राजनीति की सभी बड़ी खबरें। जम्मू कश्मीर के डीजी जेल हेमंत लोहिया की सोमवार देर रात हत्या कर दी गई। इस घटना को लेकर अभी तक दो एंगल सामने आए हैं। पहला टेररिस्ट अटैक का और दूसरा मुख्य आरोपी और नौकर यासिर की मानसिक स्थिति और व्यवहार को लेकर। यासिर सीसीटीवी में भागता हुआ नजर आया था। रात भर चले सर्च ऑपरेशन के बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया। उससे पूछताछ शुरू हो चुकी है। वहीं दूसरी ओर हत्या के बाद मंगलवार सुबह people's anti fascist front PAFF नाम के एक संगठन की रिलीज सामने आई। उसमें कहा गया है कि हम कभी भी और कहीं भी ऐसे हाई प्रोफाइल टारगेट को हिट कर सकते हैं। दोस्तों, भारत के सबसे ज्यादा सुने जाने वाले hindi news podcast में से एक Aaj Ka Akhbar को अब आप आसानी से अपने Telegram ऐप में पा सकते हैं। इसके लिए कृपया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए Telegram चैनल लिंक पर क्लिक कर हमारा चैनल ज्वाइन कर लें। फिर आपको दिन भर जरूरी खबरों की अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को हैदराबाद में संयुक्त राष्ट्र विश्व भू स्थानिक सूचना कांग्रेस का उद्घाटन किया, जहां भारत पिछले कई वर्षों में इस क्षेत्र में की गई प्रगति को प्रदर्शित कर रहा है। पांच दिवसीय सम्मेलन में 115 देशों के 550 से अधिक प्रतिनिधि भागीदारी ले रहे हैं। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में मंगलवार को एवलांच आया। यह घटना द्रौपदी का डांडा यानी डी के डी नाम की जगह पर हुई, जहां आमतौर पर पर्वतारोहियों को ट्रेनिंग दी जाती है। आठ लोगों को रेस्क्यू किया गया है, दस शव बरामद हुए हैं, ग्यारह लोग अब भी लापता हैं।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सोमवार से तीन दिन के जम्मू कश्मीर दौरे पर हैं। गृह मंत्री अमित शाह ने राजौरी में एक रैली को संबोधित किया। शाह ने कहा कि जल्द ही गुर्जर, बकरवाल और पहाड़ी समुदायों को आरक्षण दिया जाएगा। इसकी तैयारी हो गई है। इसे लेकर कमीशन ने अपनी सिफारिशें भेज दी हैं। केरल में कम से कम आठ सौ तिहत्तर पुलिसकर्मी प्रतिबंधित Popular Front of India PFI से जुड़े हुए हैं। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए ने केरल पुलिस चीफ को एक रिपोर्ट सौंपी है, जिसमें इस बात का खुलासा किया गया है। चुनाव आयोग ने चुनावी वादों को लेकर राजनीतिक दलों को चिट्ठी लिखी है। इसमें आयोग ने कहा है, राजनीतिक पार्टियाँ अपने घोषणा पत्र में वोटर्स को चुनावी वादों के बारे में सटीक जानकारी दें। साथ ही यह भी बताएँ कि वे जो वादे कर रहे हैं उसे पूरा करने के लिए वित्तीय संसाधन हैं भी या नहीं। उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले के सिमड़ी गांव के पास करीब 45 से 50 लोगों को लेकर जा रही एक बस खाई में गिर गई। पुलिस मौके पर पहुंच गई। अब तक आठ लोगों की मौत की जानकारी सामने आई है। उधर वडोदरा में एक सड़क हादसे में नौ लोगों की मौत हो गई, जबकि पांच अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए। बॉम्बे हाईकोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को जमानत दे दी है। उन्हें एक लाख रुपए के बेल बॉन्ड पर जमानत मिली है। उनके वकीलों ने स्वास्थ्य का हवाला देते हुए जमानत याचिका दाखिल की थी। तेलंगाना में टीआरएस नेता की ओर से लोगों को फ्री में शराब की बोतलें और चिकन बांटने का मामला सामने आया है। तेलंगाना के सीएम केसीआर आज बुधवार को राष्ट्रीय पार्टी लॉन्च करने जा रहे हैं। इस मौके पर टीआरएस नेता राजनाला श्रीहरि ने 200 चिकन और 200 शराब की बोतलें खरीदी और उन्हें हम्मालों में बांट दिया। पीएम नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की से टेलीफोन पर बात की। इस दौरान उन्होंने यूक्रेन रूस के बीच चल रहे संघर्ष पर चर्चा की। मोदी ने संघर्ष को जल्द खत्म करने, बातचीत और कूटनीति से समस्या के समाधान की जरूरत दोहराई। गुजरात के खेड़ा जिले में मुस्लिमों की भीड़ ने सोमवार रात एक मंदिर में गरबा कर रहे लोगों पर हमला कर दिया। इस घटना में सात लोग घायल हो गए। मंगलवार को पुलिस ने दस आरोपियों को गांव में पकड़ा और बिजली के खंभे से बांधकर ग्रामीणों के सामने पिटाई की। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में नोबेल प्राइज वीक 2022 का कल दूसरा दिन था। कल फिजिक्स का नोबेल तीन वैज्ञानिकों को दिया गया। ये हैं Alain Aspect, John F Clauser और एंटन जेलिंगर। उन्होंने यह पुरस्कार क्वांटम इंफॉर्मेशन साइंस और फोटॉन्स पर रिसर्च के लिए पाया। अमेरिका के कैलिफोर्निया में चार भारतीयों के अपहरण की सूचना मिली है। इनमें आठ महीने की एक बच्ची, उसके माता-पिता शामिल हैं। एक डिजिटल मार्केटिंग कंपनी के मालिक अत्रे को उनके कैलिफोर्निया के घर से अगवा किया गया है।
उत्तर कोरिया ने मंगलवार को फिर से बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया। दक्षिण कोरिया के ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने इसकी जानकारी दी। मिसाइल जापान के ऊपर से होते हुए गई। अब सुनते हैं Business वर्ल्ड की latest news. European Union EU parliament में मंगलवार को यूनिवर्सल चार्जर नियम लागू कर चुकी है। मोबाइल फोन, टैबलेट और कैमरे के लिए सिंगल चार्जिंग पोर्ट जरूरी होगा। 2024 तक सभी इलेक्ट्रॉनिक कंपनियों को अपनी डिवाइस में type C charging portal add करना होगा। एक रिपोर्ट के अनुसार यूरोपीय लोग सिर्फ चार्जर खरीदने पर ही हर साल अरबों यूरो खर्च कर दे रहे थे। अब इससे वे बच सकेंगे। दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति इलोन मस्क और चौथे अमीर व्यक्ति गौतम अडानी की संपत्ति एक ही दिन में 25 बिलियन डॉलर कम हो गई है। इनकी संपत्ति में ये गिरावट टेस्ला और अडानी ग्रुप की कंपनियों के शेयरों में गिरावट के कारण आई है। जियो यूजर्स के लिए एक खुशखबरी है। रिलायंस जियो की ट्रू 5G service का बीटा ट्रायल दशहरा यानी आज से शुरू हो रहा है। यह सर्विस देश के चार शहरों दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और वाराणसी में शुरू हो जाएगी, जिसके तहत यूजर्स को वन जीबीपीएस तक की स्पीड और अनलिमिटेड 5G data मिलेगा। Electronic mart India limited EMIL का आईपीओ कल से पब्लिक सब्सक्रिप्शन के लिए ओपन हो चुका है। यह पहले दिन डेढ़ गुना सब्सक्राइब भी हो गया। कल शेयर बाजार में बम्पर तेजी देखने को मिली। सेंसेक्स बारह सौ छिहत्तर अंक की तेजी के साथ अट्ठावन हजार पैंसठ के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी तीन सौ छियासी अंक चढ़कर सत्रह हजार दो सौ चौहत्तर पर क्लोज हुआ। सोने चांदी में भी उछाल आया, लेकिन रुपया कुछ कमजोर हुआ। केंद्र सरकार ने वैश्विक कंपनियों का भारत में निवेश आसान करने की दिशा में बड़ा कदम उठाया है। 16 अलग-अलग मंत्रालयों को एक ही प्लेटफॉर्म पर लाया गया है। इससे यह सुनिश्चित किया जाएगा कि विदेशी निवेश को जल्द से जल्द मंजूरी मिल सके, क्योंकि निवेश बढ़ाने में सबसे बड़ी अड़चन अब भी अलग-अलग विभागों से मिलने वाली मंजूरियों में होने वाली देरी है। सितंबर 2022 में कार कंपनियों ने तीन लाख पचपन हजार नौ सौ छियालीस यूनिट्स पैसेंजर व्हीकल्स बेच डाली, जो मंथली सेल्स के मामले में एक नया रिकॉर्ड है। अकेले मारुति सुजुकी ने लगभग डेढ़ लाख कारें बेची हैं। अब सुनते हैं खेल जगत के मुख्य समाचार। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेली गई तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का आखिरी मुकाबला अफ्रीकी टीम ने उनचास रन से जीत लिया। हालाँकि सीरीज टीम इंडिया दो एक से पहले ही अपने नाम कर चुकी थी। पहले बल्लेबाजी करते हुए साउथ अफ्रीका की टीम ने 20 ओवर में तीन विकेट खोकर 227 रन बनाए। Man of the match Rilee Rossouw ने अपने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल करियर का पहला शतक जड़ा। जवाब में टीम इंडिया 18.3 ओवर में 178 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। सूर्य कुमार यादव को man of the series award दिया गया।
20 नवंबर से कतर में फीफा वर्ल्ड कप शुरू होने वाला है। इसमें 32 टीमें खेलेंगी। उम्मीद है कि 15 लाख से अधिक फुटबॉल फैंस टूर्नामेंट देखने के लिए कतर पहुंचेंगे। फीफा और मेजबान कतर वर्ल्ड कप में 17 लाख करोड़ रुपए खर्च करेंगे। ये फुटबॉल इतिहास का सबसे महँगा वर्ल्ड कप बताया जा रहा है। इसकी सुरक्षा में 24 फाइटर जेट्स भी लगाए जाएँगे। बांग्लादेश में खेले जा रहे महिला एशिया कप में टीम इंडिया ने तीसरी जीत दर्ज कर ली है। उन्होंने बुधवार को यूएई को 104 रन से हराया। इससे पहले मैच में भारत श्रीलंका और दूसरे मैच में मलेशिया को हरा चुकी है। इस मैच में भारत के लिए जेमिमा रॉड्रिक्स ने नाबाद 75 और दीप्ति शर्मा ने चौसठ रन की पारी खेली। रेस्ट ऑफ़ इंडिया ने एक बार फिर ईरानी ट्रॉफी जीत ली है। उसने चार दिनी फाइनल मुकाबले में सौराष्ट्र को आठ विकेट से हरा दिया। यह रेस्ट ऑफ़ इंडिया का उनतीसवां खिताब है। कल ऋषभ पंत के जन्मदिन पर उन्हें ढेरों बधाइयाँ मिली। इस बीच उर्वशी राउतेला ने सोशल मीडिया अकाउंट से एक वीडियो पोस्ट किया, जिसमें वो फ्लाइंग किस के साथ बर्थडे विश कर रही हैं। वीडियो में उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन यूज़र्स की माने तो एक्ट्रेस ने ऋषभ पंत के लिए यह वीडियो पोस्ट किया था। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आज का अखबार आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ इसे उन मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करें जो बिना समय गंवाए दिन भर की बड़ी खबरों को सुनना चाहते हो। आपके कमेंट्स और शेयर्स हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं और हम इसके लिए आपके आभारी हैं। अब सुनते हैं मनोरंजन जगत की कुछ बड़ी खबरें। फ़िल्म आदि पुरुष के ट्रेलर पर हिंदू महासभा से लेकर यूपी के साधु संतों ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। सबसे ज़्यादा विरोध रावण के लुक को लेकर किया जा रहा है। रावण बने सैफ अली खान को क्रूर मुगल शासकों जैसा बताया जा रहा है। वहीं राम और हनुमान जी को चमड़े की चीज़ें पहनाने का भी विरोध हो रहा है। राम के खड़ाऊ न पहनने पर भी लोग नाराज़ हैं। वहीं सीता माँ के साड़ी के रंग को लेकर भी नाराज़गी जताई गई है। ऋचा चड्ढा और अली फजल शादी के बंधन में बन चुके हैं। अब हाल ही में ऋचा और अली ने अपनी शाही वेडिंग के फ़ोटो शेयर किए हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल हो गए हैं। साउथ सुपरस्टार धनुष और ऐश्वर्या रजनीकांत ने जनवरी में अपने अलग होने की घोषणा की थी, लेकिन अब खबरें आ रही हैं कि वे फ़िलहाल अपने तलाक को कुछ समय के लिए पोस्टपोन कर अपने रिश्ते पर फिर से काम करना चाहते हैं। के आर के की माने तो 10 दिन तक जेल में रहने से उनकी 20 प्रतिशत याददाश्त खो चुकी है, जो अब कभी वापस भी नहीं आएगी। के आर के ने इस दौरान अपनी तुलना सुशांत सिंह राजपूत से करते हुए कहा कि अगर वे मर जाते हैं तो वही लोग जिम्मेदार होंगे जो सुशांत की मौत के लिए जिम्मेदार थे। द कश्मीर फाइल्स के डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री और पत्नी पल्लवी जोशी ने हाल ही में मुंबई के अंधेरी इलाके में एक आलिशान अपार्टमेंट खरीदा है। इसकी कीमत लगभग 18 करोड़ रुपए बताई जा रही है। मशहूर ओडिया सिंगर मुरली महापात्रा का रविवार को हार्ट अटैक से निधन हो गया। वे दुर्गा पूजा के एक कार्यक्रम के दौरान स्टेज पर परफॉर्म कर रहे थे। लंबे गैप के बाद Bollywood एक्ट्रेस उर्मिला मातोंडकर एक बार फिर एक्टिंग की दुनिया में कमबैक करने के लिए तैयार हैं। एक्ट्रेस सौरभ वर्मा की अपकमिंग वेब सीरीज़ तिवारी से वे ओटीटी प्लेटफॉर्म पर अपना डेब्यू करेंगी।
और अब आज की रोचक खबर। कई बार एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी वाले यात्रियों को कुछ सामान नहीं ले जाने देते। ऐसे में वो सामान अक्सर बेकार हो जाता है, लेकिन जब थाईलैंड के फुकेट एयरपोर्ट पर भारतीय यात्री को गुलाब जामुन ले जाने से रोका गया, तब यात्री ने गुलाब जामुन के टिन को डस्टबिन में डालने के बजाय थाईलैंड के स्टाफ के सामने खोल दिया और उनसे गुलाब जामुन खाने का आग्रह किया। वायरल वीडियो में मिठाई खाकर हर कोई खुश नजर आ रहा है। तो दोस्तों, ये हो गई आज के प्रमुख समाचार पत्रों में छपी ताजा तरीन खबरें। अब समय है कल पूछे गए प्रश्न का उत्तर देने का। कल मैंने पूछा था, हाल ही में भारत में निर्मित लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर का क्या नाम है? प्रचंड, प्रहार या परम? सही जवाब है प्रचंड। जिन्होंने भी सही उत्तर दिया उन्हें बधाई। और अब आज का सवाल, आज का सवाल है कि ईरानी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ए रेसलिंग, बी फुटबॉल या सी क्रिकेट? कृपया कमेंट के माध्यम से अपना उत्तर जरूर दें। Aaj Ka Akhbar अंत तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब अगले बुलेटिन में खबरी के मुख्य खबरें चैनल पर सुनिए दिन भर की बड़ी खबरें रात आठ बजे। And once again I request you to please follow our channel and share this podcast with your friends. तो कल फिर होगी मुलाकात, क्योंकि हर दिन हर बार लेकर आता हूं मैं Aaj Ka Akhbar. तब तक के लिए नमस्कार।